बिसमिल्ला रख्मान ररहीम आज हम बना रहे हैं दो किसम की ब्राउनी एक हम चोकलेट ब्राउनी बना रहे हैं चोकलेट टॉपिंग के साथ देखनी स्टाइल और दूसरी हम बना रहे हैं फजी ब्राउनी रिश्पी का स्टाट लेते हैं जी सबसे पहले आप एक पैन ले लें कोई मोल ले ले लें जिसको आप ग्रीस कर लिजएगा बटर पेपर लगा दिजएगा उसके बाद जी आल पर परस फ्लार में ने हाँ पर ले लिया है एक कप सिफटिट फ्लार है मेरे पास आपसको बनता है जब भी आप बेकिंग करें तो द्यूरिंग बेकिंग आप इस तरह के मेरमें टॉल जरूर यूज किया करें इस आपकी बेकिंग परफेक्ट होती है तो आप इन तुकल्स को जरूर यूज करें सॉल्ट में डाल दिया जी एक से दो पिंच टाल कर इन ड्राइ इंग्रेडेंट्स को हम मिक्स अप करके साइट पर कर लेंगे उसके बाद जी हमेने ले लिया है बोल उसके अंदर में डाला 100 ग्राम मेरे पास यहाँ पर बटर है आप बटर भी यूज कर सकते हैं आप ऑर और्गैनिक ही यूज कर सकते हैं एनिटिग औः चोई उसके बाद यहां पर मैंने शुगर के अंदर डाल दीजी 100 g यह बनती है तकरीबन आदा कप यह डालने के बाद हमने इसको अच्छे तरीकी से करना है mix up आप यहां पर powdered sugar भी डाल सकते हैं granulated भी डाल सकते हैं लेकिन icing नहीं जाएगी यह डालने के बाद यहां पर दो eggs जा रहे हैं इसके अंदर लेकिन eggs आपके make sure कीजिएगा कि room temperature पर हो अंडे ठंडे नहीं होने चाहिए हम इसके अंदर one by one use करेंगे और आपने अच्छे तरीके से इसको perfect beat करना है ताकि इसके अंदर कोई भी sugar की जो granules है या आपके कोई भी दूंस नहीं होने चाहिए यह देखें जी अच्छे तरीके से हमने इसको smooth सा एक mixture ready करना है और इसकी consistency जो है वह रणी होनी चाहिए यह consistency देख लें जी काफी रणी consistency है उसके बाद यहां पर vanilla extract इसके अंतर जा रहा है one teaspoon आप चॉकलेट एसंस भी डाल सकते हैं मेरे पास vanilla essence थ लें 60g आप जो बच्चे खाते हैं जो चॉकलेट आप वह भी उसकर सकते हैं इसके अंदर दो बार्स आप लेकर उनको 30 seconds के लिए आप microwave में इसको रख लें और melt होने पर आप इसके अंदर डाल दें अच्छे तरीके से हम इसको इसके अंदर mix करेंगे जब यह proper इसके अंद में डाल रही हूँ अब dry ingredients जो हमने start में mix करके रखे थे all purpose flour और cocoa powder वो अब हम इसके अंदर gradually add करेंगे एक बार आपने सारा नहीं डालना और डालने के बाद आपने इसको fold भी करना है तो थोड़ा softly कीजिएगा इसको आप यहां पर hand whisk को भी आप थोड़ा इस तरीके से use करे करने कि यह softly mix up हो जाए और जो mix up हो जाए आप make sure करें कि यह बिल्कुल इसके अंदर कोई भी dry ingredients नहीं है तो आप इसको वहां पर fold करना stop कर दें बिकास आप बहुत जादा over fold करेंगे तो उससे यह होगा कि आपकी brownie hard हो जाएगी अवन को मेंने कर दिया जी preheat 180 degrees बर और 20 to 25 minutes के लिए हम इसको bake करेंगे सारी इसकी जो upper layer है इसको even कर लीजएगा और करने के बाद आप इसको counter पे ही थोड़ा सा tap कर लीजएगा ताकि इसकी air bubbles जो है वो release हो जाए और pre-heated oven के हंदर हम इसको कर लेंगे अब bake दूसरी तरफ चेक पैन में आप dark chocolate ले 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 100 grams और 100 grams मैंने डाली इसके अंदर whipping cream अगर whipping cream नहीं है तो आप इस पे dairy cream भी use कर सकते हैं 100 ml डाल के अच्छा सा हमने इसको इस तरीके से melt कर लेना है double boiler पे भी आप कर सकते हैं और इस करना room temperature पे आने के बाद hand beater के साथ या whisk के साथ आप अच्छे दरीके सी या electric beater के साथ आपने इसको beat करना है आपने इसको तक्रीबन 2-3 minute continuous beat करना है और इसका color ये देखें काफी change हो जाएगा और इसकी consistency जो है वो रनी से थोड़ी सी इस तरह थिक हो जाएगी ब्रावनी हमारी हो चुकी थी जी बेक और बेक हो जाने के बाद ये आप इसको देख सकते हैं मैं आपको सारी साइट से खा थी तो ये बहुत perfect बेक हो चुकी थी और इसको room temperature पर लाने के लिए मैंने counter top पी छोड़ दिया था तकरीबने एक घंटा और उसके बाद जी हमारा हमें जो shape चाहिए size जो चाहिए हम उस तरह हम इसको cut कर लेंगे बहुत मज़ेदार ये recipe होती है तैयार आप इसको जरूर बनाएगा और comments में मुझे जरूर बताएगा ये देखें अब यहाँ पर डिबेंट करता है अगर आपके पस white chocolate है या dark chocolate है कोई भी chocolate है उसके साथ इसको decor कर सकते हैं मैंने तो यहाँ पर chocolate chips डाल दिये थे बहुत ही soft बहुत ही मज़ेदार ये बनकर हुई थी तैयार बिलकुल bakery style ये ब्राउनी से आप इनको जरूर try की ज अब आपके पास चॉकलेट है तो आप वहाँ ले सकते हैं राउनी चॉकलेट उसके अंदर चे मेने हाफ कप रहां डाल दिया है और गैने गी आपके बड़े रहां डाल सकते हैं अच्छी तरीकी से हम मेल्ट करेंगे लांब्स नहीं होने चाहिए हाफ कप हम डाल लिए वा तीन एक्स डालेंगे और वनेल एसेंस हैं वन टी स्पूर डाल देंगे अगर वनेल एसेंस नहीं है तो आप चॉकलेट एसेंस कभी यूज कर सकते हैं यहाँ पर वनेल एसेंस यूज किया है अगर आपके पास दोनों नहीं है तो आप लेवन जूस डाल सकते हैं विस्क करे इसके बाद फ्लार डालेंगे जी हाफ कप दाल दें साल्ट हाफ कप डाल दें सके अदर कोओ कोओर डाल का एची से सिफ्ट कर लेंगे ताकि कि इसके अंदर कोई भी फ्लम्स ना बने softly gently इसको हमने फोल्ड करना है softly कीजिएगा इसको harsh न कीजिएगा अच्छे तरीकी से mix करें तो यह आप देख सकते हैं बहुत ही चीवी हमारा mixture यहां पर रेडी होगा है इसको मैंने पार्टमेंट पेपर लगा कर ग्रीस कर लिया है और इसके अंदर हम यह बैटर डाल देंगे डाल के हमने काउंटर टॉप इसको टैप करना है ताकि air bubbles जो भी है वो डिलीज हो जाएं और इसको हमने बेक कर लेना है 20 मिनिट के लिए मैंने इसको बेक के वर नेटर डिडिडी सेंटी ग्रेट पर और इसको आप छोड़ दें दो गंटे के लिए ताकि बिल्कुल ठंडी हो जाए और जब ठंडी हो जाएगे तो इसको टॉप इल्कुल करिंकल हो जाएगा और सौफली सी हमारी फजी ब्राउन